गुड मॉर्निंग फ्रेंड, मैं सुप्रिया स्वागत करती हूँ आपका Dcodeexam में। फ्रेंड, आज daily current affairs की क्लास में हम डिस्कस करेंगे 4 जनवरी से रिलेटेड जितने भी न्यूज़ हैं, जितने भी इवेंट्स हैं जो हमारे EXAM के लिए इंपॉर्टेंट हैं, हम उन्हें एक एक करके यहाँ पे डिस्कस करेंगे। तो आइए फ्रेंड स्टार्ट करते हैं आज की क्लास। और आज की क्लास स्टार्ट करने से पहले हम कल के पूछे गए प्रश्नों के उत्तर को देख लेते हैं। तो कल मैंने आपसे पूछा था कि प्रोजेक्ट टाइगर किस वर्ष शुरू किया गया था और सर्वाधिक बाघों की संख्या जो है वो किस राज्य में है। तो देखा जाए प्रोजेक्ट टाइगर जो है वो अप्रैल 1973 में शुरू किया गया था। और एक रिपोर्ट है, ठीक है, बाघ गणना रिपोर्ट, ध्यान रखिएगा, बाघ गणना रिपोर्ट 2018, ये केंद्रीय पर्यावरण वन एवं जलवायु परिवर्तन मंत्रालय के द्वारा प्रत्येक 4 साल के अंतराल पे इस रिपोर्ट को जारी किया जाता है। जो अंतिम रिपोर्ट आई थी 2018 की है, जिसे 2019 में जारी किया गया था। और इस रिपोर्ट के अनुसार वर्तमान में जो बाघों की संख्या है भारत में वो है 2967, जिसमें सर्वाधिक जो है मध्य प्रदेश में है, कितने हैं, 526 बाघों की संख्या है। और दूसरे स्थान पे देखा जाए कर्नाटक है, मात्र 2 अंकों से पीछे 524। तो मध्य प्रदेश में सर्वाधिक जो है बाघों की संख्या है, जिसे हम टाइगर स्टेट भी कहते हैं। और ये देखा जाए जो प्रत्येक 4 वर्ष के अंतराल पर इस रिपोर्ट को जारी किया जाता था और वर्ष 2014 से 2018 के बीच में 33% जो है वृद्धि दर्ज की गई थी बाघों की आबादी में, ठीक है। दिलीप जी, आपने एक प्रश्न किया था कि चूंकि बाघों की जो सर्वाधिक मृत्यु हुई है वो मध्य प्रदेश में हुई, जिसके कारण से अब जो है सर्वाधिक जो संख्या बाघों की हो गई वो कर्नाटक में। तो देखिए ऐसा नहीं है, हमें ऑफिशियल डेटा के अकॉर्डिंग ही चलना होता है, ठीक है। क्योंकि डेटा जो रिलीज़ हुआ था बाघ गणना रिपोर्ट, उसके अनुसार जो है मध्य प्रदेश ही है, तो मध्य प्रदेश को ही लेके चलेंगे। और अगर मृत्यु हुई होती है तो साथ में जन्म भी होता है, ठीक है। तो ऐसा अब जब अगली रिपोर्ट आएगी जो कि वर्ष 2022 में आएगी और उसको रिलीज़ हो सकता है अंतिम आ, समय में कर दिया जाएगा 2022 के अंतिम मंथ में, लास्ट मंथ में, या फिर 2023 के शुरुआती रिपोर्ट में, तो उस रिपोर्ट के अनुसार हम देखेंगे कि कौन सा सर्वाधिक जो है इस समय स्टेट होगा, ठीक है। तो अभी आप बाघ को जो सर्वाधिक संख्या मध्य प्रदेश को ही लेके चलेंगे, ठीक है। तो चलिए अब आते हैं अपने आज के प्रश्नों पे, जिसमें सबसे पहला प्रश्न है कि निम्नलिखित में से किस टेलीस्कोप का डेटा का उपयोग करके खगोलविदों ने एक बाह्य ग्रह पर पहले चुंबकीय क्षेत्र की खोज की है? James Webb space telescope, Hubble space telescope, optical telescope या फिर sub millimetre telescope. Correct answer is B, Hubble space telescope. देखिए आप इस हबल स्पेस टेलीस्कोप को देख सकते हैं, नासा का है ये। और इसी टेलीस्कोप के डेटा का उपयोग करके खगोलविदों ने बाह्य ग्रह पर पहले चुंबकीय क्षेत्र की खोज की है। तो खगोलविदों की एक टीम ने हबल स्पेस टेलीस्कोप के डेटा का उपयोग करके बाह्य ग्रह पर एक बाह्य ग्रह पर पहले चुंबकीय क्षेत्र की खोज की। देखिए बाह्य ग्रह क्या होता है, हमारे जो सौरमंडल के जो बाहर के ग्रह होते हैं उन्हीं को हम बाह्य ग्रह कहते हैं। और सौरमंडल में वर्तमान में देखा जाए 8 ग्रह हैं, ठीक है। कौन कौन से हैं? बुध है, शुक्र है, पृथ्वी है, मंगल है, बृहस्पति है, शनि, अरुण और एकदम लास्ट में देखेंगे तो वरुण है, ठीक है, जिसे हम नेपच्यून भी कहते हैं। तो उसके बाद के जो ग्रह होते हैं, जो हमारे सौरमंडल के बाहर के ग्रह होते हैं, उन्हीं को हम बाह्य ग्रह कहते हैं। और इसी पे पहला चुंबकीय क्षेत्र की खोज की गई है, किसके डेटा का उपयोग करके? हबल स्पेस टेलीस्कोप डेटा का जो है उपयोग करके। इस निष्कर्ष का वर्णन किसमें किया गया है, कौन सी पत्रिका में? नेचर एस्ट्रोनॉमी में किया गया है। और ग्रह के जो चारों ओर का जो चुंबकीय क्षेत्र होता है, आवेशित कार्बन कणों के एक विस्तारित क्षेत्र के अवलोकन की व्याख्या करता है। और ध्यान रखिएगा, ये जो चुंबकीय क्षेत्र बहुत ही महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है किसमें? ग्रहों के वायुमंडल की सुरक्षा में, ठीक है। ये जो शोधकर्ताओं ने देखा जाए हबल का उपयोग एक्सोप्लैनेट HAP P eleven one, यहाँ पे इलेवन वन है, ध्यान रखिएगा, इलेवन बी है, माफ़ करिएगा, इलेवन बी के अवलोकन के लिए किया है। और ये जो है ग्रह के आकार जो देखा जाए तो नेपच्यून के आकार पे, जहाँ पे यहाँ पे आप देख रहे हैं नेपच्यून, जिसे हम किसके नाम से जानते हैं, वरुण के नाम से जानते हैं, इसी के आकार का है, जो पृथ्वी से कितने वर्ष दूरी पर है, 123 प्रकाश वर्ष की दूरी पर स्थित है। ध्यान रखिएगा, प्रकाश वर्ष आप लोग को पता भी होगा, प्रकाश वर्ष जो कि दूरी का एक बहुत बड़ा मात्रक है। जैसा कि आप जानते हैं, जो पिंड होते हैं, खगोलीय पिंड होते हैं, उनके बीच में बहुत ज़्यादा दूरी होती है, जिनको नापने के लिए हम किलोमीटर का इस्तेमाल नहीं कर सकते हैं। तो यहाँ पे जो वैज्ञानिकों के द्वारा प्रकाश वर्ष का है इस्तेमाल किया जाता है मात्रक का, जैसे कि पृथ्वी और सूर्य के बीच की दूरी हो अथवा पृथ्वी से तारों के बीच की जो दूरी बहुत बड़ी होती है, तो उनको व्यक्त करने के लिए प्रकाश वर्ष का इस्तेमाल किया जाता है। और एक प्रकाश वर्ष जो होता है वो nine point four six ten to the power fifteen metre होता है, ठीक है, ये चीज़ ध्यान रखिएगा। और थोड़ा ग्रहों के भी बारे में ध्यान रख लेगा, कौन सा सबसे पृथ्वी कम सूर्य के पास जो है सबसे नज़दीक का ग्रह कौन सा है, कौन सबसे कम समय में जो है वो पृथ्वी जो है सूर्य की परिक्रमा कर लेता है। आप मुझे बताइए पृथ्वी की बहन किसे कहा जाता है, किस ग्रह को, ठीक है, पृथ्वी की बहन कहा जाता है। चलिए अब आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट प्रश्न पे चलते हैं। नेक्स्ट हमारा कि किस देश ने विश्व रोबोटिक्स नवाचार का केंद्र बनने के लिए 5 वर्षीय योजना शुरू की है? चीन, रूस, Japan, America. Correct answer is A, चीन ने किया है। पंच जो है पंचवर्षीय योजना की शुरुआत की है रोबोटिक्स नवाचार केंद्र बनने के लिए। तो वैश्विक स्तर पर तकनीकी डोमेन में अपनी स्थिति को मजबूत करने के बाद चीन ने 2025 तक वैश्विक रोबोटिक्स उद्योग के लिए एक नवाचार केंद्र बनने की पंचवर्षीय योजना का अनावरण किया है, ठीक है, 2025 तक वैश्विक रोबोटिक उद्योग के लिए। उद्देश्य क्या है, जितने भी चीन में जो ऑटोमोबाइल्स हैं, जो एरोस्पेस हैं, जो रेलवे परिवहन, रसद और खनन से संबंधित जितने भी उद्योग हैं, उन उद्योग का जो कारखाना है उनको स्मार्ट कारखाने के रूप में बदलना, स्मार्ट कारखाने की शुरुआत करना, ठीक है। चीन के जो उद्योग और सूचना प्रौद्योगिकी मंत्रालय है, उस मंत्रालय के अनुसार देखा जाए जो चीन के रोबोटिक्स उद्योग की परिचालन आय जो है वो वर्ष 2021 से 2025 तक 20% की औसत वार्षिक दर से बढ़ने की उम्मीद है। और अगर हम बात करें दुनिया का जो सबसे बड़ा औद्योगिक रोबोट के लिए जो बाज़ार रहा है वो लगातार चीन आठवें वर्ष तक रहा है। तो चीन जो है लगातार आठवें वर्ष से औद्योगिक रोबोट के लिए दुनिया का सबसे बड़ा बाज़ार रहा है। और यहाँ पे देखा जाए चीन ने जो लक्ष्य रखा है वो रखा है 2025 तक अपने विनिर्माण रोबोट घनत्व को दुगना करना, ठीक है। तो जो पंचवर्षीय योजना शुरू की गई है रो, विश्व रोबोटिक नवाचार का केंद्र बनने के लिए, वो शुरू किया गया है चीन के द्वारा, ठीक है। अब आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट प्रश्न पे चलते हैं। नेक्स्ट है हमारा कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने भारतीय किसानों के लिए किस वर्ष प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधि योजना का शुभारंभ किया है? 2016, 2017, 2018 या फिर 2019? तो ये देखा जाए इसका शुभारंभ किया गया था प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधि योजना, जिसका शुरुआत की गई थी दिसंबर 2018 में किया गया था प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी के द्वारा। जैसा कि आप यहाँ पे देख रहे हैं, छः हज़ार रुपये की आर्थिक सहायता दी जाती है किसान भाइयों को इस योजना के तहत। आइए इसके बारे में देख लेते हैं। तो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने किसानों के लिए 1 दिसंबर 2018 को प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधि योजना का शुरुआत किया था और इस योजना के तहत जो है जितने भी भारत में जो सभी किसान हैं उन सभी किसानों को केंद्र सरकार के द्वारा प्रति वर्ष जो है छः हज़ार रुपये का आर्थिक सहायता दिया जाता है, उनके बैंक में डायरेक्ट बेनिफिट ट्रांसफ़र किया जाता है। और ध्यान रखिएगा यहाँ सभी किसानों को, देखिए जब प्रारंभ में इस योजना की शुरुआत की गई थी तो ये मात्र जो सीमांत किसान थे और जो लघु किसान थे उनके लिए ये योजना शुरू की गई थी। वर्ष 2021 में इसको पुनः क्या किया गया, सारे किसानों के लिए इस योजना को शुरू कर दिया गया। तो ध्यान रखिएगा, अगर प्रश्न ऐसे भी हो सकता है कि शुरुआत में ही ऐसे भी प्रश्न हो सकता है कि जब इस योजना की शुरुआत की गई थी तो सभी किसानों के लिए किया गया था, नहीं, प्रारंभ में इस योजना को मात्र सीमांत और लघु किसानों तक सीमित किया गया था, लेकिन बाद में 2021 में सभी किसानों के लिए इस योजना का जो है लाभ मिलने लगा, जिसके तहत जो है किसानों को छः हज़ार रुपये की आर्थिक सहायता दी जाएगी और ये आर्थिक सहायता जो है वो किस्तों में, तीन किस्तों में दिया जाएगा, ठीक है। आ, कि तीन किस्तों में कितने कितने दो दो हज़ार रुपये, यानी कि आ, देखा जाए जो पहली किस्त जो जारी की जाती है तीन किस्तों में स्थानांतरित किया जाएगा। जो पहली किस्त जारी होगी वो अप्रैल से जून के बीच में होगा, दूसरी किस्त जो होगी वो अगस्त से नवंबर के बीच में होती है और तीसरी किस्त जो होती है फ्रेंड वो दिसंबर से मार्च के बीच में होती है। और इन्हीं किस्तों में दो दो हज़ार रुपये उनको डायरेक्ट बेनिफिट ट्रांसफ़र किया जाता है किसानों को। और अभी जनवरी एक जनवरी को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने किसानों को तोहफा के रूप में देखा जाए जो है दसवीं किस्त को जारी किया है प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने। और इसके तहत देखा जाए दस करोड़ नौ लाख किसानों को लगभग कितने करोड़ रुपए ट्रांसफ़र किए, लगभग देखा जाए तो बीस हज़ार करोड़ रुपए जो है वो जारी किया गया है। तो ये चीज़ ध्यान रखिएगा।
आगे बढ़ते हैं और नेक्स्ट प्रश्न नेक्स्ट प्रश्न में बढ़ते हैं। नेक्स्ट है हमारा कि हाल ही में चर्चा में रहा कोलोराडो राज्य, जिसमें जंगल की आग फैलने से सैकड़ों घर तबाह हो गए, यह किस देश में स्थित है? कोलोराडो राज्य जो है वो किस देश से संबंधित है? तो Australia, Canada, America, Germany. Correct answer is C है, अमेरिका से संबंधित है। तो यहाँ पे देखा जाए, ये आप बिल्कुल सेंटर में देख सकते हैं, अमेरिका के बिल्कुल सेंटर में है कोलोराडो राज्य, और यहाँ पे जंगल में आग लगी थी जिसकी वजह से बहुत सारे जो लोग हैं प्रभावित हुए, बहुत सैकड़ों संख्या में घर जल गए। तो लगभग 580 मकान जल गए, एक होटल जल गया, शॉपिंग कॉम्प्लेक्स जो है जलकर खाक हो गया, बहुत से लोग वहाँ पे विस्थापित हुए हैं। तो ध्यान रखिएगा, इस क्वेश्चन को शामिल करने का उद्देश्य सिर्फ एक आपको लोकेशन से रिलेटेड था। तो कोलोराडो राज्य के डेनवर के जंगल में लगी आग फैलने से वहाँ पे काफ़ी बड़े पैमाने पे नुकसान हुआ। ठीक है, अमेरिका का स्टेट है अमेरिका, जिसकी राजधानी क्या है फ्रेंड? वाशिंगटन डीसी है, वाशिंगटन डीसी है। ठीक है, और यहाँ के जो राष्ट्रपति हैं जो बाइडेन हैं, और यहाँ के उपराष्ट्रपति कौन है? पहली महिला उपराष्ट्रपति कमला हैरिस हैं। अब आ जाते हैं नेक्स्ट प्रश्न में कि केंद्र सरकार ने हाल ही में कितने राज्यों में विधानसभा चुनाव से पहले चुनावी बॉन्ड की 19वीं किस्त जारी करने की जारी करने को मंजूरी दे दी है? तीन राज्यों में, पांच राज्यों में, छह राज्यों में या फिर सात राज्यों में? करेक्ट आंसर इज बी है, पांच राज्यों में जो है चुनाव होने जा रहे हैं और इन विधानसभा चुनाव के से पहले जो है चुनावी बॉन्ड की 19वीं किस्त जारी करने की मंजूरी दे दिया है केंद्र सरकार ने। तो यहाँ पे देखा जाए, देखा जो विधानसभा चुनाव जो होने वाले हैं पांच राज्यों में होने वाले हैं। कौन कौन से राज्य हैं? उत्तर प्रदेश है, उत्तराखंड है, हिमाचल प्रदेश है, पंजाब है, गोवा है। और इन राज्यों के विधानसभा चुनावों से पहले जो है केंद्र सरकार ने चुनावी बॉन्ड की 19वीं किस्त जारी करने की मंजूरी दे दी है। और ये जो बॉन्ड की बिक्री देख लीजिए 1 जनवरी से लेकर के 10 जनवरी तक जो है वो खुली रहेगी। तो ध्यान रखिएगा, आपको पता होना चाहिए चुनावी बॉन्ड क्या होते हैं। एक तरीके से एक वित्तीय साधन होता है चुनावी बॉन्ड, वित्तीय साधन होता है किस चीज़ के लिए? इस वित्तीय साधन का इस्तेमाल आप क्या कर सकते हैं, जो राजनीतिक दल होते हैं वो चंदा लेने के लिए करते हैं। ठीक है, और ये जो बॉन्ड होता है उसको मात्र एक ही बैंक के द्वारा जो है अधिकृत किया जाता है, वो किया जाता है एसबीआई के द्वारा। ठीक है, तो इस बॉन्ड को जो है अधिकृत करने वाला एकमात्र बैंक को है एसबीआई है। और इस बॉन्ड को जो है आप अधिकतम, इस बॉन्ड को खरीदने की कोई अधिकतम सीमा नहीं है। एक हज़ार हो गया, दस हज़ार हो गया, एक लाख हो गया, दस लाख हो गया, एक करोड़, एक करोड़ रुपए तक के गुणक में इसको जारी किया जाता है। और जिस दिन इसको जारी कर दिया जाएगा, जारी करने के तारीख से ही यह बॉन्ड जो है मात्र पंद्रह दिनों तक के लिए वैध होगा। ठीक है, तो अगर किसी को, किसी पॉलिटिकल पार्टी को पैसे देने हैं तो वो क्या करेगा, जो एसबीआई के जो उनतीस अधिकृत शाखाएं हैं वहाँ से इस बॉन्ड को जाके खरीदेगा और फिर वो उस पॉलिटिकल पार्टी को ये बॉन्ड दे देगा। फिर वो उसको भुना सकता है मात्र पंद्रह दिनों के अंदर और उसका अपने इलेक्शन में इस्तेमाल कर सकता है। तो पारदर्शिता लाने के लिए और साथ ही साथ जो हम देखते हैं कि ब्लैक मनी को अक्सर लोग वाइट मनी में कन्वर्ट करने के लिए इस तरह का कार्य करते थे, तो इस सब चीज़ों पे लगाम लगाने के लिए सरकार के द्वारा चुनावी बॉन्ड जारी करने का प्रयास किया गया। चूँकि अपोजिशन अभी भी इससे सेटिस्फाइड नहीं होती है, वो अभी भी उनको लगता है कि अभी भी अपारदर्शिता काफ़ी ज़्यादा है।
लेकिन फिर भी हमें ये देखना है। तो यहाँ पे देखिए भारतीय स्टेट बैंक जो है उसकी उनतीस शाखाएं जो अधिकृत शाखाओं के जरिए जो है चुनावी बॉन्ड को जारी किया जाता है और उसको भुनाने के लिए भी अधिकृत किया जाता है, ठीक है। कितने दिनों में अगर जारी करने के पंद्रह दिनों तक, ये भी चीज़ ध्यान रखेगा। और राजनीतिक जो है चंदे की पारदर्शिता लाने के प्रयास के तहत राजनीतिक दलों को दिए जाने वाले नगद चंदे के विकल्प के रूप में क्या होता है, चुनावी बॉन्ड व्यवस्था की गई, ठीक है। तो आप किसी पार्टी को जाकर नगद चंदा दें, उसके लिए आपको नगद चंदा आप नहीं दे सकते, आपको एक बॉन्ड देना पड़ेगा। उस बॉन्ड को आप एसबीआई की शाखा से खरीदेंगे और जाकर उस पॉलिटिकल पार्टी को देंगे, ठीक है। तो एक तरीके से इस पर एक तरीके से लगाम भी लगाई जा सकती है और निगरानी में भी रहेंगे कि आपके पास इतने पैसे आए या किसी पॉलिटिकल पार्टी के पास कितने पैसे गए, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट है हमारा कि भारतीय रिजर्व बैंक ने बैंक खातों में केवाईसी की समय सीमा को कब तक बढ़ा दिए हैं? एक जून 2022, 1 अप्रैल 2022, 31 मार्च 2022 या फिर 1 जुलाई 2022। करेक्ट आंसर, करेक्ट इसका आंसर क्या हो जाएगा फ्रेंड? सी हो जाएगा। 31 मार्च 2022 तक जो है केवाईसी नॉर्म्स की सीमा को रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ने बढ़ा दिया है। और यहाँ पे देखें तो भारतीय रिजर्व बैंक ने बैंकों की केवाईसी यानी कि नो योर कस्टमर, ठीक है, अपने ग्राहक को जानो, ये चीज़ ध्यान रखिएगा क्या होता है, इसको भी बारे में जा, जान लेते हैं। तो इसकी अपडेट करने की जो सीमा को बढ़ा दिया गया है, तीन महीने तक बढ़ा दिया गया है, इकतीस मार्च 2022, जिसको अपडेट करने की जो आखिरी तारीख थी वो इकतीस दिसंबर 2021 थी। देखिए जो नो योर कस्टमर होता है यानी कि अपने ग्राहक को जानने के लिए, इसके तहत क्या होता है, जो ग्राहक होता है, जो बैंक का कस्टमर होता है, उसे बैंक के पास अपना जो एड्रेस प्रूफ होता है और जो उसका पता, जो प्रमाण होता है, उसकी जो आईडी होती है, उसका जो एड्रेस प्रूफ होता है, उसको बैंक के पास जमा करना होता है, ठीक है। क्योंकि जो है बैंक के लिए जो है फाइनेंशियल ट्रांजैक्शन के लिए केवाईसी की बहुत ज़्यादा ज़रूरत पड़ती है। इस केवाईसी के थ्रू ही देखा जाए जो बैंक्स होते हैं वो अपने कस्टमर के जो है कस्टमर के बारे में अपडेट उनको मिलती रहती है। अगर किसी कस्टमर का आपके प्रश्न होना चाहिए कि अगर मैंने नहीं केवाईसी नॉर्म को पूरा किया तो क्या होगा, तो अगर आपने केवाईसी नॉर्म्स को नहीं पूरा किया है तो फ्यूचर में आप अपने अकाउंट से किसी भी तरह का कोई ट्रांजैक्शन नहीं कर सकते। बैंक आपके ट्रांजैक्शन पे किसी भी तरह की लोन लेन देन पे रोक लगा देगी। अगर आपने बिना केवाईसी के अगर आप कस्टमर हैं अपने बैंक में तो आपके अकाउंट में जो कुछ भी पैसा जमा रहेगा उसको बैंक क्या करेगी, रोक लेगी। आप अपने जमा खाते से भी अपने पैसे को नहीं निकाल सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे ये ऐसा कदम उठाया गया जो इसके समय को बढ़ाने का कारण था, जो ओमिक्रॉन वेरिएंट्स है उसके फैली, जो उसके प्रति जो अनिश्चितता फैली उसको देखते हुए आरबीआई ने ये फैसला लिया है। केवाईसी अपडेट की तारीख को बढ़ा दिया है तीन महीने। और चूँकि आरबीआई ने ये भी कहा है कि जो बैंक ग्राहक हैं अगर वो सक्षम नहीं है बैंक में आने तक तो वो क्या करेंगे, ईमेल के द्वारा पोस्ट पोस्ट के जरिए जो है अपने डॉक्यूमेंट्स को बैंक के पास भेज करके अपने केवाईसी को अपडेट करा सकते हैं। और वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के भी माध्यम से, वीडियो कॉलिंग के भी माध्यम से वो अपने केवाईसी को अपडेट करा सकते हैं, केवाईसी भी करा सकते हैं, ठीक है। तो ध्यान रखिएगा केवाईसी क्या है ये हमने बताया, आपको समझ में आ गया होगा, तो ध्यान रखिएगा। बाकी अगर हम बात करें रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया की तो इसकी स्थापना एक अप्रैल उनतीस उन्नीस में की गई थी, ठीक है, किस एक्ट के थ्रू? आरबीआई एक्ट 1934, ठीक है, 1934 1934 में किया गया था और इसका हेडक्वार्टर फ्रेंड मुंबई में है। और यहाँ पे प्रेजेंट गवर्नर जो है 25वें नंबर के ध्यान रखिएगा शक्तिकांत दास, जिनके कार्यकाल को भी हाल ही में केंद्र सरकार के द्वारा बढ़ा दिया गया था। अब नेक्स्ट देखते हैं, नेक्स्ट हमारा कि निम्नलिखित में से किन देशों के साथ आभासी संग्रहालय की स्थापना करने के लिए यूनेस्को ने साझेदारी की है? स्वीडन, फिलिस्तीन, ए और बी दोनों, America. Correct answer is C, यानी कि स्वीडन और फिलिस्तीन के साथ साझेदारी किया है आभासी संग्रहालय स्थापित करने के लिए यूनेस्को ने। और यूनेस्को स्वीडन ने पुरातत्व वस्तुओं के फिलिस्तीन आभासी संग्रहालय की स्थापना के लिए भागीदारी की है। संग्रहालय को फिलिस्तीन विशेषज्ञों द्वारा सुलभता की सुविधा के लिए उपकरणों के साथ विकसित किया गया है, जो क्या करेगा, पुरातत्व के माध्यम से इतिहास की समझ को बढ़ावा देगा। और यूनेस्को के राष्ट्रीय संग्रहालय फिलिस्तीन पर्यटन और पुरावशेष मंत्रालय फिलिस्तीन द्वारा स्वीडन से वित्तीय सहायता के साथ लागू किया गया था। तो ध्यान रखिएगा, आपको मेन ये चीज़ जाना है, आभासी संग्रहालय जो स्थापित किया जा रहा है यूनेस्को के द्वारा, और इसको स्थापित करने के लिए जो है दो देशों ने स्वीडन के साथ यूनेस्को के साथ साझेदारी किया है। स्वीडन ने किया है, फिलिस्तीन ने किया है। अगला है हमारा प्रश्न कि निम्नलिखित में से किस देश ने अंगारा ए फाइव रॉकेट का अंतिम प्रदर्शन मिशन शुरू किया है? रूस, भारत, चीन, पाकिस्तान। करेक्ट आंसर इज रूस ने किया है अंगारा ए फाइव रॉकेट का प्रदर्शन मिशन। और यहाँ पे देखा जाए तो जो रूस का जो मंत्रालय है, रूसी रक्षा मंत्रालय के राज्य परीक्षण कॉस्मोड्रोम साइट 35/1 प्लेसेत्मक को सोमोड्रोम रूस से अंगारा ए फाइव, जिसे हम पर्सी रॉकेट के नाम से भी जानते हैं, कि अपनी तीसरी और अंतिम प्रदर्शन उड़ान सफलतापूर्वक लॉन्च किया है। अंगारा को मास्को रूस के Khrunichev state research and production space centre द्वारा विकसित और निर्मित किया गया है। तो किसके द्वारा किया गया है? रूस का जो Khrunichev state research and production जो स्पेस सेंटर है उसके द्वारा अंगारा को विकसित और निर्मित किया गया है। और Angara space launch system module launch वाहनों पर एक परिवार है जिसे एलओएक्स कोरोसिन इंजन का उपयोग करते हुए unified rocket module common core booster के आधार पर विकसित किया गया है। ठीक है, चलिए आगे है और हमारा नेक्स्ट प्रश्न है कि हाल ही में किस देश के प्रधानमंत्री ने अपने पद से इस्तीफा दे दिया है? इथोपिया, स्वीडन, मिस्र या फिर सूडान। तो ये देखा जाए जो उत्तरी अफ्रीका का एक कंट्री है जिसका नाम है सूडान, और यहाँ पे प्रधानमंत्री जो हैं यहाँ के उन्होंने इस्तीफा दे दिया। देखिए हम लोगों ने कुछ महीने पहले भी यहाँ पे तख्ता पलट के बारे में पढ़ा था और फिर वहाँ के प्रधानमंत्री ने अब देखिए इस्तीफा दिया है। तो जो सूडान के प्रधानमंत्री जिनका नाम है अब्दुल्ला हमदोक, इन्होंने सैन्य तख्ता पलट के बाद जो वहाँ पे राजनीतिक गतिरोध उत्पन्न हुआ, वहाँ जो व्यापक लोकतंत्र के जो बीच, जो समर्थकों के बीच में जो जिस तरह का, का विरोध हुआ, उसके बाद से वहाँ के राष्ट्रपति, माफ़ करिएगा, जो प्रधानमंत्री उन्होंने अपने पद से इस्तीफा दे दिया है। और अभी हम लोगों ने कुछ दिन पहले भी पढ़ा था, जैसे कि मैंने बताया, और वहाँ पे भी कुछ दिन पहले सैन्य तख्ता पलट हुआ था और अब्दुल्ला हमदोक को अपदस्थ कर सेना ने सत्ता अपने हाथ में ले ली थी। लेकिन ध्यान रखिएगा, वहाँ पे जो सेना थी और सेना के बीच इनके समझौता हुआ था, जो चूँकि अंतर्राष्ट्रीय दबाव के बीच में जो सूडान के प्रधानमंत्री अब्दुल्ला हमदोक को पिछले महीने एक समझौते के तहत जो है पुनः उनके पद पर बहाल कर दिया गया था, यानी कि प्रधानमंत्री पद पर बहाल कर दिया था। और समझौते के तहत क्या बात की गई थी, जो वहाँ के देश में जो हमदोक हैं, जो प्रधानमंत्री हैं, प्रधानमंत्री के नेतृत्व में सेना के निरीक्षण के अंतर्गत स्वतंत्र कैबिनेट का प्रस्ताव रखा गया था। लेकिन वह इस समझौते को वहाँ के जो लोकतंत्र समर्थक आंदोलन, जो आंदोलन, ये आंदोलनकारी लोग हैं, इन्होंने खारिज कर दिया, इसका विद्रोह करना शुरू किया और उन्होंने ये मांग करने लगे कि वो बदलाव के साथ पूर्ण रूप से एक अलग सरकार की मांग करने लगे, जिसके बाद से वहाँ के जो प्रधानमंत्री हैं अब्दुल्ला हमबोग ने, हमदोक ने, उन्होंने क्या किया है, अपने पद से इस्तीफा दे दिया है। ठीक है, तो ये देखिए उनकी तस्वीर है। तो ये ध्यान रखिएगा, चूँकि हम चूँकि सूडान की बात कर रहे हैं तो आइए सूडान की हम लोकेशन देख लेते हैं। ये देखिए फ्रेंड, अफ्रीका का मैप है। अफ्रीका का उत्तरी भाग में देखा जाए पूर्व की तरफ हमें सूडान देखने को मिलता है। सूडान जिसकी राजधानी खार्तूम है और यहाँ की जो करेंसी है वो है आपकी सूडानी पाउंड। ठीक है, सूडानी पाउंड जो है वो सूडान की करेंसी है। अब हम देख लेते हैं ये किससे किससे किन किन देशों से सूडान अपनी सीमा को साझा करता है। तो यहाँ पे पूर्व में देखें तो, उत्तर में देखें तो हमें इजिप्ट देखने को मिलता है और अगर उत्तर पूर्व में देखा जाए तो लाल सागर से ये अपनी सीमा को साझा कर रहा है। पूर्व में देखें इरिट्रिया और इथोपिया, साउथ में देखा जाए तो साउथ सूडान है इसके, और यहाँ पे दक्षिण पश्चिम में देखा जाए तो मध्य अफ्रीका, मध्य अफ्रीकी गणराज्य है और इसके पश्चिम में देखा जाए तो चाड से ये अपनी सीमा को साझा कर रहा है और पश्चिमोत्तर सीमा में देखा जाए तो लीबिया से। ठीक है, तो ये आपको पता होना चाहिए क्योंकि यहाँ से पूछा जा सकता है प्रश्न। यहाँ पे देखिए रेड सी है, जैसा कि आप यहाँ पे देख रहे हैं, यहाँ पे रेड सी है और यहाँ पे फ्रेंड जिबूती जैसा जो कंट्री है यहाँ पे पास में जो है गल्फ ऑफ एडन है। कमेंट बॉक्स में आंसर करिए कि यहाँ पे एक स्ट्रेट है, ठीक है, जो कि गल्फ ऑफ एडन को रेड सी से जोड़ता है, उस स्ट्रेट का क्या नाम है, आप मुझे कमेंट बॉक्स में आंसर करिए। अब आ जाते हैं हम अपने अंतिम प्रश्न में कि किस देश ने बेटर हेल्थ स्मोक फ्री अभियान शुरू किया है, फ्रांस, चीन, यूनाइटेड किंगडम या फिर Bharat. Correct answer is C है, यूनाइटेड किंगडम ने शुरू किया है बेटर हेल्थ स्मोक फ्री अभियान। तो यूनाइटेड किंगडम की सरकार ने बेटर हेल्थ स्मोक फ्री अभियान नाम से एक नई पहल की शुरुआत की है, जो लोगों, जो युवा लोगों पर वयस्क धूम्रपान करने वालों के प्रभाव पर प्रकाश डालती, ठीक है। और इस अभियान के माध्यम से जो सरकार है वो धूम्रपान करने वालों से धूम्रपान छोड़ने का आग्रह कर रही है। और इस रिपोर्ट में ये भी बताया गया है, इस अभियान के द्वारा जो आंकड़े जारी किए गए उसमें ये बताया गया है कि जो 4.9 परसेंट जो किशोर हैं, किशोरों के जो माता पिता धूम्रपान करते हैं उन्हें भी इसकी आदत पड़ जाती है, इस आदतों को अपना लेते हैं, ठीक है। तो जिन लोगों के फादर मदर भी स्मोक करते हैं उसका प्रभाव उनके बच्चों पे भी पड़ता है। और इसमें देखिए परसेंट बताया गया है, लगभग पाँच परसेंट लोग ऐसे किशोर हैं जिनके माता पिता का प्रभाव उनके बच्चों पर पड़ा है, किसमें, स्मोक करने का, ठीक है। तो इस रिपोर्ट में ये बताया गया है। तो स्मोक फ्री अभियान जो है वो शुरू किया गया है यूके के द्वारा, बेटर हेल्थ स्मोक फ्री अभियान। और देखिए जो है धूम्रपान मुक्त का लक्ष्य न्यूजीलैंड में भी रखा है, उसने भी 2030 तक जो है अपने देश को धूम्रपान मुक्त करने का लक्ष्य रखा है। ये सारे प्रश्न आपसे डायरेक्ट पूछे जा सकते हैं। अब आ जाते हैं फैक्ट्स ऑफ द डे पे। फैक्ट्स ऑफ द डे में हमारा सबसे पहला फैक्ट्स है कि knight commander of the order of the British Empire सम्मान मिला है, किससे मिला है? अजय कुमार कक्कड़ को मिला है, ठीक है। एक जनवरी 2022 को रक्षा अनुसंधान एवं विकास संगठन डीआरडीओ ने अपना स्थापना दिवस मनाया, कौन सा? चौंसठवां, ठीक है। तो डीआरडीओ की जो स्थापना हुई थी एक जनवरी को हुई थी और इस वर्ष 2022 को उसने अपना चौंसठवां स्थापना दिवस मनाया है। बारबाडोस में भारत के नए उच्चायुक्त नियुक्त किए गए हैं जिनका नाम है एस बालचंद्रन, ठीक है। एस बालचंद्रन ये उच्चायुक्त नियुक्त किए गए हैं कहाँ पे? बारबाडोस में। और आठवीं बार अंडर 19 क्रिकेट एशिया कप 2021 का खिताब जीता, किसने जीता है? भारत ने जीता है। नेक्स्ट है हमारा टेस्ट क्रिकेट के 55 टेस्ट मैचों में 200 विकेट लेने वाले ग्यारहवें भारतीय गेंदबाज बन गए हैं मोहम्मद शमी, ठीक है, मोहम्मद शमी बने हैं। हाल ही में 100 परसेंट आबादी को कोविड की पहली डोज लगाने का लक्ष्य हासिल किया है किस राज्य ने? तेलंगाना ने, ठीक है, पहला, पहली डोज है अभी 100 परसेंट आबादी को। नेक्स्ट हमारा बिहार के नए मुख्य सचिव नियुक्त किए गए हैं, इनका नाम है आमिर सुबहानी। दक्षिण अफ्रीका के खिलाड़ी हैं जिन्होंने टेस्ट क्रिकेट से संन्यास लेने की घोषणा की है, उनका क्या नाम है? क्विंटन डिकॉक। आईसीसी विश्व टेस्ट चैंपियनशिप अंक तालिका 2021 से 23 में भारत की वर्तमान रैंक कितनी है? चौथी है। और अंतिम है हमारा फैक्ट्स ऑफ द डे में की अपने कोविड के तीसरे चरण का परीक्षण बूस्टर खुराक के रूप में टीका करने की मंजूरी मिल गई है किस कंपनी को? बायोलॉजिकल ई कंपनी को मिल गई है, ठीक है। ये था हमारा आज का फैक्ट्स ऑफ द डे। अब हम आ जाते हैं उत्तर प्रदेश स्पेशल में। उत्तर प्रदेश में मेरठ को प्रयागराज से जोड़ने वाले 594 किलोमीटर लंबे गंगा एक्सप्रेसवे के 464 किलोमीटर के निर्माण का अनुबंध हासिल किया है किसने? अडानी इंटरप्राइजेज ने, ठीक है। वाराणसी उत्तर प्रदेश में आयोजित अपना तीसरा कैमरा फेडरेशन कप खिताब जीता, किसने जीता? रश्मि कुमारी ने जीता है। नेक्स्ट है, उत्तर प्रदेश सरकार ने राज्य के कर्मचारियों और पेंशनरों को कैशलेस चिकित्सा सुविधा हेतु योजना शुरू की है और उस योजना का नाम क्या है? पंडित दीनदयाल उपाध्याय राज्य कर्मचारी कैशलेस चिकित्सा योजना।
अस्सी हज़ार आशा बहनों को मोबाइल वितरण का शुभारंभ किया गया है किस सरकार के द्वारा? उत्तर प्रदेश सरकार के द्वारा। और अंतिम हमारा उत्तर प्रदेश स्पेशल में कि उत्तर प्रदेश का पहला खेल विश्वविद्यालय खोला गया है, शिलान्यास रखा गया जिसका नाम क्या है? मेजर ध्यानचंद्र खेल यूनिवर्सिटी। ये कहाँ पे? मेरठ में रखी गई है, ठीक है। तो इसका शिलान्यास प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी द्वारा किया गया, हम लोगों ने इसके बारे में बात भी किया था। और ये उत्तर प्रदेश का पहला खेल विश्वविद्यालय होगा, ठीक है। और आज आते हैं आज के क्वेश्चन ऑफ द डे में। क्वेश्चन ऑफ द डे हमारा है कि रानी लक्ष्मीबाई का जन्म कहाँ हुआ था और उनके बचपन का नाम क्या था और किस गवर्नर जनरल द्वारा व्यवगत का सिद्धांत डॉक्ट्रिन ऑफ लैप्स को लागू किया गया था। इस प्रश्न को पूछे जाने का कारण ये है कि रानी लक्ष्मीबाई जो स्टेशन था उसका नाम बदल दिया गया है, जिसके कारण से रानी लक्ष्मीबाई थोड़ा सा भी चर्चा में है, तो इस कारण से ये प्रश्न यहाँ पे लाया गया है। तो चूँकि आपका ये हिस्ट्री से संबंधित प्रश्न है, लेकिन आप फिर भी आंसर करिए, ठीक है। तो स्टैटिक्स भी पोर्शन इस तरह से आपके तैयार होते हैं, जब कोई चीज़ करंट न्यूज़ में रहती है तो उससे संबंधित आप स्टैटिक्स को भी ध्यान में रखा करो, साथ में अपडेट हुआ करो। जैसे कि हम लोगों ने आज ज्योग्राफी से संबंधित ग्रहों के बारे में बात किया तो आप थोड़ा सा पढ़ लेना, हम लोगों ने हिस्ट्री से बातें संबंधित किया तो उसको थोड़ा सा देख लेना, लोकेशन देख लेना। ये सबसे आप जो है इसी को कहते हैं एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी होना, ठीक है, इसी को कहते हैं क्रिएटिव होना, जिससे कि आपका EXAM क्वालिफाई करने में आपको बहुत हेल्प मिल जाती है। अब हम नेक्स्ट सेशन में फिर मिलेंगे फ्रेंड, और जो daily current affairs से संबंधित पीडीएफ है वो आपको टेलीग्राम ग्रुप में मिल जाएगी, जिसका link आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है। बाकी सेशन अच्छा लगा हो तो लाइक करना नहीं भूलें, ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को शेयर करें। चैनल पे पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब करना नहीं भूलें। फिर मिलते हैं नेक्स्ट सेशन में, तब तक के लिए bye, have a good day, stay safe and stay happy.